वे हाल ही में अपनी आंख का ऑपरेशन करवा के आए हैं। हरी पट्टी उनकी आंख पर बंधी है। ठाकुराइन को भला बुरा सुनाती है, साथ ही साथ मोहल्ले वालों को भी भला बुरा जो है कहती है। इसमें आंधी तूफान हो रहा था। इस आंधी तूफान में कहें वो अपने पति की बात तक नहीं सुनती। दोनों औरतें एक दूसरे को देखते हुए खड़े हो जाते हैं। तभी जो है आपकी एकांकी समाप्त होती है। प्रणाम, मैं रिहाना एस, अति उत्तम Vidhyaashram की Hindi प्रवक्ता। मेरे IV SEM के BCA के जितने भी विद्यार्थी हैं, आप सबका मेरी कक्षा में स्वागत है। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, जो आपके लिए इस Semester एकांकी सप्तक है, उसके अंतर्गत जो आपके लिए मम्मी ठाकुराइन एकांकी है, आज मैं उसी के बारे में जानकारी दूंगी। पहले हम इस एकांकी के जो एकांकीकार है लक्ष्मी नारायण लाल जी, इनके बारे में संक्षिप्त में जानेंगे। लक्ष्मी नारायण जी, इनका जन्म 4 मार्च 1927 ईस्वी में उत्तर प्रदेश में हुआ। 4 मार्च 1927 में उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। जो है इनकी जो रचनाएं हैं वो इस प्रकार है। रात रानी, कर्फ्यू, देविना, धरती की एक बूंद जल, आंखें, मन वृंदावन, वसंत की प्रतीक्षा, सूने आंगन, रस बरसे, ताजमहल के आंसू, पर्वत के पीछे, नया तमाशा आदि इनकी रचनाएं। इनकी मृत्यु 20 नवंबर 1987 में दिल्ली में इनकी मृत्यु हुई थी। जो आपके लिए मम्मी ठाकुराइन जो एकांकी है, उसके पात्र इस प्रकार है। यहाँ पर प्रोफेसर साहब का एक जो है परिवार है और ठकुराइन का एक परिवार है। तो यहाँ पर देखिए, प्रोफेसर साहब उनकी पत्नी मम्मी के नाम से इस एकांकी में जानी जाती है। उनका बेटा अजय और बेटी नीता, और मम्मी की जो बहन है सरला, वो नीता और अजय की मौसी है। फिर टिगेट बाबू का परिवार इस प्रकार है। टिगेट बाबू ठाकुर छेन बिहारी सिंह, जो इनकी पत्नी ठाकुराइन और बेटी जो है शकुंतला, बेटा बहादुर, और गौण पात्र में मुंशी जी और खन्ना बाबू, चौधरी खयामत हुसैन और मूंगफली वाला, ये सब गौण पात्र में आते हैं। तो जो आपके लिए मम्मी ठाकुराइन है, उस एकांकी के पात्र जो है निम्नलिखित है।
एकांकी जो है वो इस प्रकार शुरू होती है। यहाँ पर देखिए, मम्मी ठकुराइन लक्ष्मी नारायण लिखित एकांकी है, जो दो दृश्यों में प्रस्तुत है। दो दृश्यों में जो है प्रस्तुत है। प्रस्तुत एकांकी से दो दो विषम वातावरण में पले बड़े परिवार वालों की ये एक क्या है, परिवार वालों का चित्रण इस एकांकी में किया गया है। इस एकांकी में दो परिवार, दो घरों के बीच एक गली है। जो दो परिवार है उस घर के बीच में एक गली है जो दूर तक दिखाई पड़ती है। जो गली जो है दूर तक दिखाई पड़ती है। मम्मी की साहिबजादी नीता 12 साल की होनहार लड़की है। बहादुर ठाकुराइन का मंझला लड़का है। 10 वर्ष का अजय मम्मी का मंझला लड़का जो बहादुर का समवयस्क है। बहादुर और अजय जो है दोनों एक ही उम्र के हैं। मम्मी सदा जैसे अप्रसन्न और असंतुष्ट रहती है। मम्मी को क्या है, कभी भी वो क्या है उतनी खुश नहीं रहती, अप्रसन्नता से रहती है, असंतुष्ट जो है मम्मी रहती है। उसकी उम्र जो है, मम्मी की उम्र इस एकांकी में 40 से ऊपर है। अब भी वो एमए जो है फाइनल ईयर करना चाहती है। फिर यहाँ पर मुंशी जी हाल ही में ऑपरेशन करा के लौटे हैं। दाई आंख पर हरा हरी पट्टी बंधी है। उम्र है इनकी 50 साल। ठाकुराइन पुष्ट, गोरी चिट्टी और स्वस्थ है। तो यहाँ पर जो है प्रोफेसर साहब जो सत्संगी है वो हाल ही में जो है इस गांव में आए हैं और वो क्या है प्रोफेसर है, उनकी नौकरी यहाँ पर लगी हुई है। लेकिन मम्मी यहाँ आकर वो क्या है उतना खुश नहीं है, हमेशा अप्रसन्नता से रहती है। इनकी बेटी जो नीता है वो 12 वर्ष की बहुत होनहार लड़की है। बेटा जो है 10 वर्ष का है जिसका नाम अजय है। और यहाँ पर ठकुराइन के पति जो है, यहाँ पर जो ठकुराइन के पति हैं टिगेट बाबू जिन्हें कहा जाता है, वे हाल ही में अपनी आंख का ऑपरेशन करवा के आए हैं। हरी पट्टी उनकी आंख पर बंधी है। और उनका जो बेटा बहादुर है अजय का क्या है हम उम्र है, यानी 10 साल का वो भी है। तो इस तरह से एकांकी में जो है यहाँ पर इन पात्रों का परिचय है। और यहाँ पर ठाकुराइन जो है वो हष्ट पुष्ट और गोरी चिट्टी है। फिर ठाकुराइन का परिवार गांव में रहने वाला है, जिनके पति टिगेट बाबू ठाकुर छेन बिहारी सिंह, शकुंतला और बहादुर उनकी दो संतानें थी। एकांकी का प्रारंभ नीता का बहादुर पर गुस्सा होने से होता है। नीता जो है बहादुर पर गुस्सा है।
गुस्सा होने से होता है क्योंकि बहादुर ने अजय को मारा था। नीता अपने भाई को क्यों मारा ये पूछती है तो बहादुर हंस के रह जाता है। ठकुराइन का बेटा बहादुर जो है अजय को मारता है तो नीता इस बात से बहुत गुस्सा है और बहादुर से पूछती है कि तुमने जो है अजय को क्यों मारा, तो वो हंसकर रह जाता है। बहादुर गाली अजय को देता है। बहादुर जो है गाली भी जो है अजय को देता है। मम्मी का जो लड़का है अजय, उसे वो गाली भी देता है। अजय भी चुप नहीं रहता। यहाँ पर अजय भी जो है बहादुर को, जब वो बहादुर अजय को पीटता है तब अजय जो है चुप नहीं रहता, बल्कि वो उस पर थूक देता है। बहादुर अजय के गाल पर चाटा मारता है। बहादुर जो है अजय के गाल पर चाटा मारता है जबकि वो उस पर थूकता है। मम्मी बीच में आकर बहादुर और अजय को अलग करती है। मम्मी जो है बहादुर और अजय को अलग कर देती है और अजय की कमीज और पैंट की हालत देखकर कहती है कि मैं पागल हो जाऊंगी। इस पड़ोस में ये सारे नए धुले कपड़े, इतनी धुलाई सिलाई, ये सब क्या जाने। और अजय से कहती है कि तुझसे लाख बार कहा है कि तू इन लोंडों के संग कुछ ना खेल, पर तू है कि। फिर नीता कहती है कि बहादुर गंदी गंदी बातें बोलता है और हमारी दीवार पर गंदी गंदी बातें लिखता है। मम्मी कहती है आने दो प्रोफेसर सत्संगी को, यहाँ यहाँ रहे अकेले, यही बड़ी प्यारी थी कॉलेज की नौकरी, जो जयपुर के इतने शानदार कॉलेज को छोड़कर इस गंदे कस्बे में आए। तो यहाँ पर मम्मी जब बहादुर और अजय दोनों में लड़ाई हो रही थी तो क्या है दोनों को अलग करती है और क्या है अजय के कपड़ों को देखकर क्रोधित होती है। इतनी धुलाई के बाद भी तूने इतने गंदे कैसे कपड़े कर लिए हैं, यहाँ के, यहाँ से मैं बहुत ज्यादा तंग आ गई हूँ। इस तरह से वो क्या है अजय को कहते हुए क्या है यहाँ पर कहते हैं कि कैसे कितनी धुलाई सिलाई, इन लोगों को क्या पता, ये भी वो बात करती है। उस वक्त यहाँ पर जो है नीता कहती है कि बहादुर गंदी गंदी बातें करता है और दीवार पर जो है गंदी गंदी बातें भी लिखता है। मम्मी इससे और भी क्रोधित हो जाती है और कहती है कि आने दो प्रोफेसर सत्संगी को, यानी अपने पति के बारे में कह रहे कि आने दो, जयपुर में इतने शानदार कॉलेज में वो नौकरी कर रहे थे, वहां पर छोड़कर इस गंदी से कस्बे में वो आ गए, यही उनको रहना था। इस तरह से मम्मी जो है अपने पति पर भी क्रोध से बात करती है।
फिर अजय कहता है कि मम्मी मैं चुपचाप दौड़ रहा था, बहादुर ने पीछे से मुझे गिरा दिया। यहाँ पर बोलता है कि मैंने इससे झगड़ा मोल नहीं लिया मम्मी, बल्कि इसने क्या है टांग देखकर मुझे क्या है गिरा दिया था, अपने पैर देखकर मुझे गिरा दिया था और मारा भी। तब बहादुर कहता है कि बुलाओ सारे लड़कों को। अजय कहता है यहाँ के सारे लड़के झूठे हैं। तब बहादुर कहता है बस देवता तो तुम ही लोग हो। तभी मम्मी कहती है तमीज से बातें करना सीखो। फिर दरवाजे से ठाकुराइन का प्रवेश होता है। तो यहाँ पर अजय कहता है कि अगर मुझे इसने ही गिराया था, बल्कि मैंने इनसे झगड़ा नहीं किया था। उस वक्त क्या है यहाँ पर क्या है बहादुर कहता है कि पूरे लड़कों को बुलाऊं, किसने पहले शुरुआत की थी। तो यहाँ पर अजय कहता है कि सब लोग झूठे हैं। उस वक्त बहादुर कहता है कि हाँ आप ही लोग देवता हो, सब लोग झूठे हैं। इस तरह की बात करते वक्त जो है बहादुर की इस बात को सुनकर मम्मी कहती है कि मुंह को संभाल कर बात करो। तभी क्या है ठाकुराइन अपने दरवाजे से आती है। तो यहाँ पर और ठाकुराइन बहादुर को घर बुलाती है। ठाकुराइन क्या है अपने बेटे बहादुर को घर क्या है अंदर बुलाती है, घर को आने के लिए कहती है। मम्मी कहती है पता नहीं कैसे लोग यहाँ के, कैसी तमीज है उनकी और उनके बच्चों की। ठाकुराइन गुस्सा करती है, बहादुर तू क्यों खेलता है मम्मी के बच्चों के संग। इसी बीच मुंशी आकर ठाकुराइन और मम्मी से कहते हैं लड़के यहाँ पर नहीं बाग में खेल रहे थे इमली के नीचे, और आपके बच्चे खुद वहां गए। तो यहाँ पर जो है जब ठाकुराइन अपने दरवाजे को खोलते हुए अपने बच्चे को घर के अंदर बुलाती है तो मम्मी क्या है कहती है कि कैसे लोग, कैसी तमीज है इन लोगों की। इस तरह से फिर भी भला बुरा कहती है। तो यहाँ पर मुंशी जी आकर कहते हैं कि बच्चे यहाँ नहीं खेल रहे थे बल्कि बाग में इमली के पेड़ के नीचे खेल रहे थे। तो यहाँ पर मम्मी के बच्चे ही उनके पास गए थे। इस बात को जो है यहाँ पर मुंशी जी करते हैं। मम्मी ताव में, आपसे कौन पूछा, औरतों के बीच में आप क्यों बोल रहे हैं, यहाँ के मर्दों को ही तमीज नहीं तो ये बच्चे क्यों ना ऐसे हो, ये कहती है। मुंशी जी को गुस्सा आता है, वो कहते हैं बड़ी देखी साहिबी खून वालों की, और ठाकुराइन से कहते हैं कि इससे दबा ना करो बहू। तब ठाकुराइन कहती है हंसकर, हाँ बच्चों को लेकर जब यहाँ बोलने लगती है तो सच मैं घबरा जाती हूँ। गली मोहल्ले के घर घर के बच्चे हैं, आस, आपस में खेलते हैं, गिरते रोते हैं, चुप हो जाते हैं, पर उनके माँ बाप कभी कोई बात कान पर नहीं लेते। फिर बहादुर को डांट कर घर ले जाती है। तो यहाँ पर जो है मुंशी जी जब कहते हैं कि क्या है बच्चे बाग में खेल रहे थे इमली के पेड़ के नीचे और मम्मी के बच्चे ही उनके पास गए तो मम्मी को गुस्सा आ जाता है। मुंशी जी को वो कहते हैं कि औरतों के बीच में मर्द क्यों इस तरह से बोलते हैं, उनको तमीज नहीं है तो यहाँ के बच्चों में कैसे तमीज होगी। ये भी भला बुरा जो है मुंशी जी को सुनाती है। मुंशी जी ठाकुराइन से कहते हैं कि तुम इन लोगों से दबाना करो, क्या है ठाकुराइन इस तरह से बातें होती है। फिर जो है यहाँ पर मुंशी जी को भी क्रोध आ गया था अजय की माँ की बात सुनकर, मम्मी की बात सुनकर। फिर क्या है ठाकुराइन से वो कहते हैं कि इससे दबाना करो बहू। तब ठाकुराइन कहती है हंसकर, बच्चों को लेकर इस गली वाले कोई भी नहीं बोलते, बल्कि यहाँ पर बच्चे एक दूसरे के साथ खेलते हैं, गिरते हैं, रोते हैं, पर उनके माँ-बाप कभी आकर नहीं पूछते। इस तरह की बात जो है ठाकुराइन करती है, पर उनके माँ-बाप कभी कुछ नहीं बोलते। फिर बहादुर को क्या है डांट कर अपने घर वो ले जाती है, बहादुर को डांट कर अपने घर ले जाती है। मम्मी और प्रोफेसर को यहाँ तक लगता है वातावरण के कारण उनके बच्चे बिगड़ रहे हैं। जो भी फेरी वाला आता, जैसे दही बड़ी, मूंगफली आदि वो खाने की जिद पकड़ते हैं, उसके बच्चे भी बिगड़ते जा रहे हैं। मम्मी अपने पड़ोसी ठाकुराइन को भला बुरा कहने के साथ-साथ सब मोहल्ले वालों को भी भला बुरा कहती है। मोहल्ले वाले उनकी हंसी उड़ाते हैं। इतने में उसके पति प्रोफेसर सत्संगी घर आते हैं। तो यहाँ पर मम्मी जो है, मम्मी और प्रोफेसर साहब ये क्या है बोल रहे थे कि वातावरण, यहाँ का जो वातावरण है इससे हमारे बच्चे बिगड़ रहे हैं। जो भी फेरी वाला आता, जैसे कि कोई भी कुछ खाद्य पदार्थ बेचते हुए आता, जैसे मूंगफली वाला हो, मिठाई वाला हो, या क्या है दही बड़ी बेचकर आता, तो बच्चे जिद पकड़ते उसे खाने के लिए। ये सब यहाँ के वातावरण का ही क्या है असर है। इस तरह का, इस तरह की बातें जो है मम्मी सोचा करती थी, मम्मी और प्रोफेसर साहब। और मम्मी यहाँ पर ठाकुराइन को भला बुरा सुनाती है, साथ ही साथ मोहल्ले वालों को भी भला बुरा जो है कहती है, बहुत ज्यादा कहती है भला बुरा। उस वक्त जो है तभी वहां पर प्रोफेसर सत्संगी आते हैं। वे भी अपनी पत्नी के साथ साथ मोहल्ले वालों को भला बुरा कहने लगते हैं। फिर ठाकुराइन को हथकड़ी पहनाने की धमकी भी देते हैं। ठाकुराइन को जो है हथकड़ी पहना देंगे, इस तरह का इनके बच्चों को जो पीटा था, जो झगड़ा हुआ था अभी, उस बात को लेकर प्रोफेसर कहते हैं कि ठाकुराइन को जो है हथकड़ी भी पहनाने की एक धमकी जो है वो देते हैं। प्रोफेसर साहब खुद को पढ़ा लिखा और मोहल्ले वालों को जाहिल और गवार समझते थे। वो खुद को पढ़ा लिखा और मोहल्ले वाले जाहिर हैं, जाहिल हैं, गवार हैं, वो अनपढ़ हैं, इस तरह से वो समझते थे। मोहल्ले वालों से उनको शिकायत थी दोपहर, यहाँ पर दोपहर तुम लोग हमारे घर का मजाक बनाते हो। कोई कहता है मास्टर साहब ने प्रेम विवाह किया था, तो कोई कहता है मास्टर ससुर के रुपए से पड़े हैं, फिर कोई कहता है कि मैंने अपने माँ बाप को छोड़ दिया है, और कोई कहता है कि रात मुझे नींद नहीं आती तो मैं शराब पीता हूँ। तो यहाँ पर क्या है, मोहल्ले वालों से प्रोफेसर को शिकायत थी। कोई उनको कहता है कि उन्होंने प्रेम विवाह किया था, कोई कहता है कि ससुर, सास ससुर के पैसों से ये पढ़े लिखे हैं, यानी पढ़े थे। और यहाँ पर कोई कहता है कि उन्होंने अपने माँ बाप को छोड़ दिया, और कोई कहता है कि उनको नींद नहीं आए तो वो रात में शराब पीते हैं। इस सारी बातें मोहल्ले वाले जो है इनके खिलाफ करते हैं। ऐसी शिकायत जो है प्रोफेसर साहब को थी। फिर प्रोफेसर साहब देख लेने की धमकी मोहल्ले वालों को देते हैं और ये रोब डालते हैं कि चेयरमैन साहब से, जो चेयरमैन साहब है उनसे वे शिकायत करेंगे मोहल्ले वालों की, क्योंकि वो जो जिस घर में रहते थे वो चेयरमैन साहब का ही था। प्रोफेसर साहब की साली सरला भी उनके घर आई हुई थी और वे क्या है, वो माँ बनने वाली थी और उनको बहुत जल्दी ही संतान प्राप्त होने वाली थी। तो प्रोफेसर साहब की साली जो सरला थी वो क्या है, माँ बनने वाली थी और जो है उनको बहुत ही जल्दी क्या है, संतान होने वाली थी। तो बाद में जब ठाकुर साहब टिकेट बाबू घर लौटे, यानी जब ठाकुराइन के पति टिकेट बाबू घर लौटे, उनको इस सारी बातों का पता चलता है। उस वक्त क्या है, टिकेट बाबू भी इनके प्रति भला बुरा कहते हैं और क्या है, यहाँ पर ठाकुराइन अपने पति को जो है समझाकर, उनको क्या है, समझाकर लड़ी झगड़े से जो है दूर रखती है। जो लड़ाई झगड़ा करने के लिए भला बुरा कह, यानी ज्यादा कहते हैं टिकेट बाबू, उस वक्त ठाकुराइन उनको समझा देती है। फिर ठाकुराइन उन्हें शांत भी करती है। इधर मम्मी अपने पति प्रोफेसर साहब को सुनाती हुई कहती है, अभी जेल बंद करवाने से जी नहीं भरा। मम्मी सुनाते हुए कहती है कि जेल खाने में बंद, यानी बंद करवाने से जी नहीं भरा। फिर आगे वो कहती है कि हाँ, किस्मत फूट गई मेरी, और मौसी की यानी अपनी बहन की जब तबीयत सुधर जाएगी तो वो क्या है, यहाँ से वो मेरठ चले जाएंगे। इस तरह की बात जो है मम्मी ठाकुराइन को सुनाते हुए कहती है, क्योंकि प्रोफेसर सत्संगी भी मम्मी यानी प्रोफेसर साहब को हथकड़ी पहनाने की धमकी देते हैं, तो मम्मी इस बात को सुनते हुए क्या है, इस तरह की बात वो करती है। फिर मम्मी की बहन की तबीयत जो है रात में बहुत ज्यादा खराब हो जाती है। ठाकुराइन को ये जब पता चलता है वो अपने आप को रोक नहीं पाती और सरला की मदद करने के लिए वो क्या है मम्मी के घर आ जाती है। और इसमें आंधी तूफान हो रहा था, इस आंधी तूफान में क्या है वो अपने पति की बात तक नहीं सुनती। यहाँ पर टिकट बाबू जो है उसे जाने से मना भी करते हैं, लेकिन वो किसी की नहीं सुनती, बल्कि उसकी मदद करने के लिए वहां से वो आ जाती है। फिर ठाकुराइन ने एक ना सुनी जो है टिकट बाबू की, और अजय की मौसी का बेटा हुआ और ढोलक लेकर मम्मी के घर में गीत भी गाती है। फिर रात में ही उसकी मदद करती है। जब क्या है इन यहाँ पर जो मम्मी की बहन थी सरला, उसे जब लड़का होता है तो ढोलक लेकर गीत भी जो है मम्मी गाती है। फिर यहाँ तक पहला दृश्य था। तो आगे दूसरे दृश्य में दुर्भाग्यवश अजय की मौसी का बच्चा जो है आठवें महीने में ही हो गया, इस कारण कमजोरी के कारण वो जो है मर जाता है। तो और मम्मी ने ठाकुराइन पर पूरा इल्जाम लगा देती है, क्योंकि यहाँ पर ठाकुराइन जादू टोना करने की वजह से क्या है मौसी का बच्चा यानी सरला का बच्चा जो है मर गया है, ऐसा इल्जाम जो है यहाँ पर क्या है ठाकुराइन पर मम्मी लगाती है। और प्रोफेसर का भी ये कहना था कि यानी यहाँ पर ठाकुराइन ने अपने गंदे हाथों से छुआ था, इसलिए सेप्टिक हो गया है बच्चे को जो है यहाँ पर सेप्टिक होने की वजह से वो मर गया, इस तरह की बात जो है मोहल्ले वालों में कहती है। तो यहाँ पर ठाकुराइन यानी मोहल्ले वालों से ये बातें पता चलती है तो ठाकुराइन को बहुत दुख होता है, वो रोते हुए बैठ जाती है। यहाँ पर देखिए उनकी रात तूफान का भी जो है आंधी तूफान में भी मम्मी के घर की जो हालात इस तरह से बिगड़ी हुई थी उनको जाकर क्या है उसने मदद की। बेटा होने के बाद उसने जो है उनके घर में ढोलक लेकर गीत भी गाया, लेकिन अभी मम्मी ने उनका नाम ही बदनाम कर दिया और उस पर इल्जाम भी लगाया कि जादू टोना करने की वजह से क्या है उसकी बहन का बेटा जिंदा ना रहा। ये जब मोहल्ले से पता चलता है तो वो बहुत दुखी हो जाती है। और टिकट बाबू बताते हैं कि लाख बार इस औरत को कहा कि क्या है मत जाओ, लेकिन मेरी एक ना सुनी, अब जो है रोते हुए बैठी है। इस तरह से अपनी पत्नी से भी वो क्या है पत्नी पर क्रोध करते हुए बताते हैं। और यहाँ पर मम्मी और जो प्रोफेसर साहब आरोप आरोप लगाते हैं, मोहल्ले वालों से कहते हैं, बाबू साहेब टिकट बाबू कहते हैं कि इस गवार औरत को यही दंड चाहिए, मैंने लाख लाख मना किया कि मम्मी के घर मत जाओ, पर वो नहीं मानी, ढोलक लेकर गाने चली गई। उस आंधी तूफान में भी रात भर दौड़ती रही और उनके बच्चों को घर लेकर आई, फिर उनको खाना भी खिलाया और सरला की सेवा भी की। अब इन आरोप से रो रही है। टिकट बाबू मोहल्ला छोड़ने को तैयार हो जाते हैं, क्योंकि अब इस लड़ाई झगड़े और आरोप से वो तंग आ गए थे, इसलिए वो क्या है निर्णय लेते हैं कि अब वो मोहल्ला छोड़कर चले जाएंगे। फिर क्योंकि उन्हें लगता है कि बच्चे उनकी बिगड़ रहे हैं। फिर तभी ठाकुराइन मम्मी को ये बताने गई कि वे लोग यहाँ मोहल्ला छोड़कर जा रहे हैं, भूल चूक माफ करना। मम्मी उन्हें रोकते हुए कहती है, नहीं जी, जो ठाकुराइन बताती है कि वे रेलवे क्वार्टर्स में रहने जा रही है, आप वहां मिलने आने की भी बात करती है, आप वहां मिलने आने की बात भी करती है। ठाकुर साहब उसे डांटते हैं और कहते हैं, अभी पेट नहीं भरा तुम्हारा, चलो। और प्रोफेसर साहब भी उनकी पत्नी को डांटते हैं। दोनों औरतें चुप खड़ी एक दूसरे को देखी जा रही थी और एकांकी यहीं समाप्त हो जाती है। तो यहाँ पर टिकट बाबू जो है निर्णय लेते हैं कि वो मोहल्ला छोड़कर रेलवे क्वार्टर्स में जाकर रह लेंगे। तो जैसे इस बात की खबर ठाकुराइन मम्मी को देती है कि वो मोहल्ला छोड़कर जा रहे हैं और जो भी उन्होंने क्या है लड़ाई झगड़े में कुछ भी भला बुरा कहा हो तो उसके लिए वो माफी भी मांगती है। यहाँ पर जो है मम्मी कहती है कि नहीं जी आप मत जाओ। इस तरह की दोनों औरतों में बातें होती रहती है। प्रोफेसर साहब और टिकट बाबू दोनों औरतों को देखते हैं और यहाँ पर टिकट बाबू कहते हैं कि अभी तुम्हारा पेट नहीं भरा, फिर से वहां पर गई हो, चलो। इस तरह से डांटते हुए अपनी पत्नी को बुलाते हैं। तो यहाँ पर जो है प्रोफेसर साहब भी अपनी पत्नी को डांटने लगते हैं। ये दोनों औरतें एक दूसरे को देखते हुए खड़े हो जाते हैं। तभी जो है आपकी एकांकी समाप्त होती है। तो यहाँ पर देखिए, इस एकांकी से ये पता चलता है कि औरतों में अधिक सेवा संवेदनाशीलता होती है। औरतों में ज्यादातर क्या है, संवेदनशीलता होती है और वे भले ही लड़े भिड़े पर एक दूसरे की मदद के लिए, मदद करने के लिए आगे रहती है। औरतें क्या है, ये एक दूसरे की मदद करने में आगे रहती है। किसी का दर्द दुख भले ही वो एक दूसरे से लड़े झगड़े, लेकिन एक दूसरे के दर्द में वो साथ देने के लिए वहां पर चली जाती है और क्या साथ देने में वो क्या है कभी पीछे नहीं हटती। साथ ही साथ जब क्या है, उस मोहल्ले में कोई लोग उनके साथ झगड़ा करते हुए भी रहे, जब वो जाने लगते हैं तो उनके मन में भी थोड़ा ना थोड़ा दुख रहता है, क्योंकि औरतों में संवेदनशीलता जो है ज्यादा रहती है। तो क्या है, ये जो है इस एकांकी का निष्कर्ष है। तो जो आपके लिए MUMMY TAKURAYIN एकांकी थी वो इतनी ही थी। अगली कक्षा में किसी और एकांकी की जानकारी प्राप्त करेंगे। धन्यवाद।